अगर आप हमारे साथ टेलिग्राम पर भी जोड़ाइब आपका स्वागत है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने चैनल में टॉप टेन कोशन की सिरीज स्टार्ट की है और उसी सिरीज को आगे बढ़ाते हुए हम आज की सिरीज को कंटीनियू करते हैं और अगर आपको ये प जुड़ सकते हैं तो आए शुड़ू करते हैं इस वीडियो में आपको बताएंगे अंडमान की हाइस पीक कौन सी है सिक मैन ऑफ यूरोप किस कंट्री को कहते हैं और ऐसे ही बहुत सारे कोशन के आंसर जानने के लिए आप हमारे साथ आखरी तक जुड़े रहिए आए पहला कुशण है विच कंट्री इस ओनने का लेंड ऑफ राइसिंग सण किस देश को सूरु उद्च का देश भी कहा जाता है सूरु उद्च की भूमी भी कहा जाता है पहला ऑप्शन है ऐसे यू जबहा marks दोसरा आम्टरा ओप्शन है नियूजिलीलेंड तीसरा ओप्शन ह जापान, चौथा ओप्शन है, स्विट्जर लेंड, तो जो इसका जो आंसर है, लेंड ओफ राइजिंग सन, यानि की सूर्य उद्य की भूमी, तो इसका जो आंसर है, वो है, आंसर ओप्शन नमबर थरी, जापान, हमारा नेक्स कोशन है, विच कंट्री इस नोन एस दा लेंड ओफ थाउजन लेक, किस कंट्री को थाउजन लेकों की भूमी कहा जाता है, तो जो पहला आंसर ओप्शन है, हमारा वो है फिलिपेंस, दूसर ओप्शन है सिंगापूर, तीसर ओप्शन है फिनलेंड, और चौत ओप्शन है नॉर्वे, तो जो हजार लेकों की जो लेंड है भूमी है वो है फिनलेंड, तो इसका आंसर हो गया ओप्शन नंबर तरी फिनलेंड, हमारा जो नेक्स कोशन है, वो है स्वाजी लेंड इस स्विचेटेट इन विच कॉंटिनेंट, जो स्वाजी लेंड है कंट्री, वो किस कॉंटिनें में है पहला अप्षन है एशिया दूसरा अप्ष साउद अफरीका और आफ्षींग और से एक चीज दिखे क detto जो स्वाजि रैंड वह अफरीका में और स्विचिर लैंड यूरोप में हैं कि यहां पर कंफ्यूजन हो जाती है दोनों fraction में यूरोप और अफरीका में तो जो answer है इसका वो है option number 3, Africa Swaziland is situated in Africa हमारा जो next question है Which city is known as port of five seas? किस शहर को port of five seas के नाम से भी जानते हैं? पहला option है Canberra, दूसरा option है Texas, तीसरा option है Moscow, चौता option है Beijing तो जो port of five seas है वो है Moscow तो इसका answer हो गया option number 3, Moscow हमारा next question है Which country is known as sick man of Europe? बिमार आदमी यूरोप का किस country को कहते हैं, किस देश को कहते हैं? पहला option है Germany, दूसरा option है France, तीसरा option है Turkey, चौता option है Sweden तो जो यूरोप का बिमार आदमी है या sick man of Europe कहते हैं तो इसका answer है Turkey ठीके Turkey को हम sick man of Europe के नाम से जानते हैं इसलिए इसका answer हो गया option number 3, Turkey हमारा next question है Which city is known as city of prime minister? किस शहर को प्रधान मंत्रियों का शहर भी कहते हैं? पहला option है Raibereli, दूसरा option है Gorakpur, तीसरा option है Alhabaad, चौता option है लखनू तो जो प्रधान मंत्रियों का शहर है वह है Alhabaad पिसका answer हो गया option number 3, Alhabaad अब आपको जैसा की पता है, अब इसका नाम चेंज होके Alhabaad का प्रयाग राज हो गया है हमारा जो next question है, वो है highest peak of Andaman in Nicobar, Iceland जो highest mountain है Andaman Nicobar का वो कौन सा है? या चोटी जो है Andaman Nicobar की highest पहला option है Candle Peak, दूसरा option है Great Peak, तीसरा option है Saddle Peak, और चोथा option है Narg Condem Peak ठीक है, तो जो इसका answer है Andaman Nicobar की जो highest peak है, वो है Saddle Peak हमारा next question है, वेंबनार्ड लेक is situated in which state? जो वेंबनार्ड लेक है, वो किस राज्ज में है? पहला option है Andhra Pradesh, दूसरा option है Telangana, तीसरा option है Kerala, चौथा option है Tamil Nadu तो जो वेंबनार्ड लेक है, वो Kerala में situated है तो इसका answer हो गया option number 3 Kerala हमारा next question है Which port is deal with export of iron ore to Japan? कौन सा port है, जो जापान को iron ore भेजने का काम करता है ठीक है, यहाँ पर question में थोड़ी misprint है old आ गया है, port की जगे Which old हो गया है, यहाँ पर बलकियो होगा which port? ठीक है, तो जो कौन सा port है, जो जापान को iron ore भेजने का काम करता है पहला option है हमारा हाल दिया, दूसरा option है एन नौर तीसरा option है विशाका पटनम, चौता option है port बलेर तो जो port है, जो जापान को export करता है iron ore, वो है विशाका पटनम तो इसलिए इसका answer हो गया, option number 3, विशाका पटनम हाल दिया जो port है, वो है हमारा west बंगाल में इन नौर port है, तमिल नाडू में, विशाका पटनम port है आंदर प्रदेश में और जो port बलेर है, वो है अंडमान निकोबार आइजलेंड में हमारा next question है, which state is not the part of western ghat, कौन सा राज्य western ghat का पार्ट नहीं है, पहला option है गुजरात, दूसरा option है गोवा, तीसरा option है आंदर प्रदेश, चौता option है करनाटका, तो जो राज्य जो western ghat का पार्ट नहीं है, वो है आंदर प्रदेश, क्योंकि यह eastern ghat में situated है, इसलिए इसका answer हो गया, option number 3, आंदर प्रदेश, थैंक यू गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू, that's all, have a nice day